इस module में हम Phylum Arthropoda की class Mirostrometa के बारे में discussion करेंगे कि ये क्या होते हैं और इनके अंदर कौन-कौन से animals पाए जाते हैं members जो है Mirostrometa class इसको further हम two subclasses में divide कर देते हैं Xiphosura जो है इसके अंदर normally horseshoe crabd होंगे और दूसरी इसकी subclass है Uretida इसके अंदर आम तोर पर scorpions है और scorpions में सबसे जो बड़ी हैं joint water scorpions वो इसके अंदर मवजूद होंगी अब दूसरी इसकी subclass जो के Uretida है इसके animals आम तोर पर अब extinct हो चुके हैं ये animals अर्थ के उपर मवजूद थे Cambrian period से लेके Permian period तक Cambrian period जो है वो आम तोर पर 600 million years अग ये शुरूवा और 280 million years ago Permian period तक ये animals इस अर्थ पर मजूद रहें इसके बाद ये extinct हो गए और अब ये भी हमें सिर्फ fossilized शकल में ही मिलते हैं अब होर्शू क्रेप्ट की हम बात करें तो इसकी अभी तरक टक्सोनोमिस जो जिस्ट ने पोर स्पीशीज जो है उसके बारे में कहा है कि दे आर ओनली लिविंग टुडे रेस्ट वान दे आर एक्स्टिंक्ट एक स्पीशीज जो है वो इसकी बहु में और गल्फ ओफ मैक्सिमुम होर्शू क्रेप्स जो है यह नॉर्मली दे चो सिके वेंजर बिहेवियर इंटू दा सेंडी एंड मडी सबस्ट्रेट्स वहां पर जो है दे डिपेंड अपान दा एनिलेड्स स्माल मॉलस्क्स एंड अधर इन्वर्टीब्रेट्स फार फू और इन्ही स्मालर एनिमल्स को यह एज़ा फूड भी यूज़ करेंगे इनकी बॉड़ी अगफार्म अगर हम देखें तो नॉर्मली दिस इस यूजली आन्चेंज़्ट के टू हंडर्ड मिलियन इयर्स अगो से लेकर अब तक इसकी बॉड़ी में कोई भी खास चेंजिस नहीं आएं तो यह एक एक्सिलेंट एक्जामपल है स्टेबलाइज सेलेक्शन की जो के एवल्यूशन के अमल में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है फिर इसके अंदर हार्ड होर्शू शेप कैरापेस मजूद है कैरापेस इस अ कवरिंग जो के इस लीमुलस या वाकिंग लेक्स जिसको हम कहेंगे की लेट्स यह जो है ज्यादा तर वाकिंग में यूज होंगी फूर्ड हैंडलिंग में यूज होंगी अब जो लास्ट फिर है अपेंडेजिस का दैट इस नॉर्मली हैविंग अ लीफ लाइक प्लेट लीफ लाइक प्लेट लीफ लाइ है body का जिसको हम posterior portion कहेंगे वो है इसका अफिस्थो सोमा पहला पोर्शन था प्रोसोमा अब अपिस्थो सोमा जो है इसके अंदर long unsegmented telson मजूदर telson is the last segment of the body अब यह अगर इसके अंदर एक wave of action this normally flips the horseshoe crab over the crab जो है this will at archies itself dorsally and then it will roll its body into a ball like structure and then flip back again to unroll its body to your pri body ko sometimes roll कर लेते हैं और sometimes your body ko unroll कर लेते हैं अब जो फर्स्थ मेर है आपिस्थो सोमल appendages का this is normally covering the genital pores of the body just go through an aperture that is called opercula और जो remaining five pairs हैं उसको हम कहेंगे book gills अब ये book gills जो नाम है इसका that is normally derived from plate like gills अगर जैसे एक book close को हम कर देते हैं तो उसके page हमें इस pile में शकल में नजर आते हैं इसी तरह से ही ये book gills हमें नजर आएगी अब यहां पर gas exchange जो है that will be normally through the gills through the blood and water crossing the gills surface horseshoe shaped crabs जो है इनके अंदर open circulatory system present है जैसे के बाकी आर्थ रोपोर्ट के अंदर फिर blood circulation जो है that is similar to arcanids and crustacean horse shoe craps जो है they are usually diocese और reproductive period के दुरान male and female जो है they normally come at the intertidal area फिर females जो है male after mating of male and female fertilized eggs जो है they are covered in the sand and normally they remain unattended till the time they develop this is the typical shape of limulus or king crab अभी हमने पड़ा cephalothorax के बारे में जिसको हम prosoma कहेंगे lateral eyes है median eyes है फिर है upistosoma इस में pre-abdomen है post-abdomen है and this is art tells in last segment though this is an excellent example of the animal representing class Mirostomata.